आज की वीडियो है कि कौन सा केमिकल कहाँ यूज़ करना चाहिए। लोग क्या करते हैं, क्रैक आया तो कोई भी केमिकल यूज़ कर देंगे। waterproofing में जो नहीं करना चाहिए था वो वहाँ यूज़ कर रहे हैं, जो प्लास्टर में होना चाहिए था वो स्लैब में यूज़ कर रहे हैं। आज की वीडियो अगर आप देख लोगे आपको आइडिया लग जाएगा कि बाथरूम में सही से waterproofing करने के लिए कौन सा केमिकल लगेगा। आपकी टंकी लीकेज हो रही है, अंडरग्राउंड टंकी, या आपका स्विमिंग पूल लीकेज हो रहा है, वहाँ कौन सा केमिकल चाहिए। स्लैब में क्रैक है, लीकेज हो रही है, वो कौन सा केमिकल चाहिए। डैम्पनेस है आपकी दीवारों पे, सीलन है, कौन सा केमिकल लगाना है, इस वीडियो के बाद देख लोगे। रेट भी पता चल जाएंगे और कौन सा है, कहाँ से मिलेगा, वो सब चीज़ें कंप्लीट वीडियो देखो, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। इंडिया में सबसे जल्दी मिल जाते हैं dr fixit के प्रोडक्ट और उनको यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, आप दूसरी कंपनी के भी लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है। पहले होता है Lw+ तीन सौ एक, URP तीन सौ एक, तीन सौ दो, टू के, रूफ सील, फास्ट फ्लेक्स, ये बहुत सारे होते हैं और कंफ्यूज हो जाते हो कहाँ कौन, जो दुकानदार देता है वही लगा देते हैं। सबसे पहले जो बेसिक waterproofing chemical होता है वो होता है Lw+। अब Lw+ chemical क्या करेगा, उसके बॉक्स ऐसा दिखता है, देखो ये बड़ी सी बकेट है लेकिन छोटे में मिलता है, हर रेंज में आपको मिल जाएगा। दो सौ एम एल चाहिए, एक लीटर चाहिए, वो मिल जाएगा। dr fixit एक सौ एक Lw+, ये वहाँ आपको यूज़ करना है जब हम नया कंक्रीट बनाते हैं, प्लास्टर बनाते हैं। देखो दीवार कंक्रीट, अगर स्लैब का कंक्रीट हो रहा है उसमें मिक्स करके अगर आप डाल दोगे तो आपका कंक्रीट जो होता है वो वाटरप्रूफ हो जाता है, अच्छे से वाइब्रेटर वगैरह कर दिया तो लीकेज के चांसेस कम हो जाते हैं। तो मतलब बेसिक अगर कंस्ट्रक्शन के दौरान बेसिक waterproofing आपको करनी है तो dr fixit का one zero one L W plus है, ये यूज़ कर सकते हो प्लास्टर में भी, कंक्रीट में भी। एक जो पचास के जी का सीमेंट बैग होता है उसमें आपको ये डाल देना है दो सौ एम एल, उस हिसाब से इसकी कैलकुलेशन होता है। और हमेशा याद रखना, जो भी आपका कॉन्ट्रैक्टर बोलता है वो फॉलो नहीं करना है, या दुकानदार बोलता है वो फॉलो नहीं करना, जो बोतल पे लिखा हुआ है वो पढ़ के करना तो सही से आपका होगा। हमेशा इन केमिकल में कभी पानी मिक्स नहीं किया जाता, इन केमिकल में डायरेक्ट जैसे सीमेंट और इस केमिकल को मिक्स करके यूज़ कर सकते हो, तो पानी मिक्स करके वो गलत तरीका है। पहला one zero one L W plus पता चल गया आपको, बेसिक केमिकल है। जब आप स्लैब कास्ट करते हो या प्लास्टर करते हो या ब्रिक वर्क कर रहे हो, मोटार बनानी है या कंक्रीट बनाना है, कॉलम पिलर फुटिंग, तो उसमें आप इसको डाल सकते हो और बोतल पे मेंशन होता है कि कितने में कितना डलेगा। ये पहला केमिकल है, इसको यहाँ यूज़ करना है। दूसरा होता है U R P three zero one, U R P three zero one या three zero two, three zero three, ये नहीं कि मतलब पूछते हैं आप, थ्री जीरो वन आपको मार्केट में मिलेगा मोस्टली। और थ्री जीरो वन कहाँ यूज़ करना है, ये यूज़ करना है आपको, ये भी बेसिक केमिकल है, एडवांस केमिकल नहीं है, आगे एडवांस केमिकल आएंगे उनको करोगे तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये बेसिक है, थोड़ा बहुत रिजल्ट देते हैं जब कंक्रीट के अंदर इनको मिक्स कर देते हैं।
ये है जब छोटी छोटी हमारी कोई एरिया जैसे टॉयलेट है, छोटा तीन बाई चार का टॉयलेट है, उसमें छोटी थोड़ी waterproofing करनी है, उसके ऊपर टाइल लगानी है, तो इसको आप यूज़ कर सकते हो। मतलब सीमेंट में लिया, पचास के जी बैग का सीमेंट है, दो सौ एम एल ये दोनों को मिक्स किया, पेस्ट सा बनाया और मार दिया, कोटिंग इसकी कोट चढ़ा दी, एक दो कोट चढ़ा दिया, उसके ऊपर टाइल लगा दी, तो ये अच्छे से काम करेगा। जैसे संकन स्लैब होती है, आपका किचन है, आपका बाथरूम है, छोटे पैमाने पे अगर waterproofing करनी है तो ये U R P three zero one, और कभी कभार इसको कंक्रीट में मिक्स करके भी आप यूज़ कर सकते हो। जैसे दो स्लैब जॉइंट की जा रही है उन पे मिक्स, उसमें मिक्स करके डाल सकते हो। जैसे इसको बॉन्डिंग एजेंट यूज़ कर सकते हो, जैसे पहले, पहले की स्लैब डली हुई है, कंक्रीट करने वाले हो, थोड़ा मारा ये जहाँ पहले स्लैब डली थी कंक्रीट कर दिया, तो यहाँ ये। अभी आते हैं मेन मुद्दे पे, अगर कोई अच्छा एरिया, बड़ा एरिया है जहाँ अच्छे से waterproofing आपको करनी है, जैसे दो घर मिलते हैं एक दूसरे से, तो वहाँ सबसे ज़्यादा सीलन के चांसेस होते हैं, तो उस केस में जहाँ आपकी जो बाथरूम है लीकेज का चांसेस है, तो उस केस में जहाँ आपका कोई स्लैब है वो लीकेज के चांसेस हैं, तो आपको क्या करना है, लाना है dr fixit Pidifin two K। ये एक अच्छा केमिकल है। ये केमिकल इसका फ़ायदा क्या है, इसमें एक लेयर सी बन जाती है, ये सिर्फ पानी नहीं है, केमिकल नहीं है, इसमें एक फाइबर भी आता है, दोनों को मिक्स किया जाता है, दोनों को प्रॉपर तरीके से मिक्स किया जाता है और 30 से 40 मिनट वो मिक्स खराब नहीं होता। जैसे आपने मिक्स कर लिया, फिर इसको आपको यूज़ करना है उस एरिया में जहाँ जैसे बाथरूम है, ये सामने बाथरूम है, waterproofing हमें इसकी करनी है, इसकी पहले साफ सफाई कर लेनी है, कोई भी लूज मटेरियल नहीं होना चाहिए। साफ सफाई कर ली, ठीक है, उसके बाद एक कोट मारा, एक कोट मार लिया, फिर दूसरा कोट मारा, पहला सीधा मारा था, दूसरा टेढ़ा कोट मार रहा है, तो कोट दोनों मार दिए और एक एक फुट दीवारों पे भी चढ़ा दिया, तो अच्छे से waterproofing हो गई, यहाँ लीकेज नहीं होगी। इसके ऊपर टाइल लगाओ, अच्छे से waterproofing हो गई। ये है परमानेंट सोल्यूशन। जो doctor Fixit 101, URP 301 थी वो बेसिक थी, ये एडवांस जो waterproofing होती है वो इसकी हेल्प से की जाती है। जैसे दो घर की दीवारें जुड़ती हैं एक दूसरे से, बीच में जगह नहीं बचती है, तो वहाँ सीलन रहती है। आपको क्या करना है, दूसरा लिया गया तेल लेने, अपनी दीवार पे dr fixit Pidifin two K का कोट मार देना। आप इसको डायरेक्ट ब्रिक पे भी मार सकते हो, ईंट पे भी मार सकते हो, प्लास्टर पे मार सकते हो, अपने कंक्रीट सरफेस पे मार सकते हो, कहीं भी मारो सही है। मतलब ब्रिक और कंक्रीट पे ये रिजल्ट अच्छा देता है एज कंपेयर टू प्लास्टर पे। प्लास्टर पे कोई भी केमिकल अच्छा रिजल्ट नहीं देगा, कोई भी कंपनी वादा करती है केमी प्लास्टर पे कोई अच्छा नहीं देता है। ब्रिक और कंक्रीट पे मार दो, अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। तो आपको dr fixit Pidifin two K करना है waterproofing के लिए यूज। और कभी भी कंक्रीट में कुछ मिक्स करना है, आप U R P three zero one, three zero two या थ्री जीरो थ्री मिक्स करके लेटेक्स जो रहता है वो कर दो। नेक्स्ट रहता है जो हमारी टंकियाँ रहती हैं, स्विमिंग पूल है, जकूजी है, टैंक है, स्लैब है, उसमें लीकेज का आपको अगर अच्छा रिजल्ट देना है तो dr fixit ने एक नया केमिकल निकाला है, वो है dr fixit one one three fast flex. ये इनका इस समय एडवांस चल रहा है फास्ट फ्लेक्स। ये क्या है, एक मेम्ब्रेन बना देता है, मतलब एक आपको मतलब जो लेयर चाहिए होती है आपके शुरू, वो लेयर बना देगा। इस पर अगर प्रेशर भी आएगा तो ये टूटेगा नहीं, क्योंकि टंकी में पानी ज़्यादा होता है तो प्रेशर भी रहता है, तो वो क्रैक होने के चांसेस हो जाते हैं। मेन रीज़न क्या होता है, कोई भी केमिकल फ्लॉप कहाँ होता है, फेल कहाँ होता है, जब एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन होती है। एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, जब सर्दियाँ आई या गर्मी आई, जो जो भी चीज़ है वो सिकुड़ती है और चौड़ी होती है, तो उससे क्या होता है, क्रैक डेवलप हो जाता है। और वैसे ही जैसे केमिकल मारा होगा तो उसमें भी क्रैक आ जाएगा, तो waterproofing हुई नहीं। तो लेकिन ये जो केमिकल है, जैसे dr fixit Pidifin 2 के था या dr fixit one one three fast flex, ये क्या होते हैं, इनको एक्सपेंड भी हो सकते हैं और कॉन्ट्रैक्ट भी, तो ये जल्दी टूटते नहीं है, रबर की तरह बन जाते हैं। तो इनको आपको क्या करना है, जैसे इसको फास्ट फ्लेक्स को अगर स्लैब पे लगाना है या अपने टैंक में लगाना है, सबसे पहले उस एरिया को साफ कर लो, क्लीन कर लिया। जो छोटे छोटे क्रैक्स हैं, माइनर माइनर से क्रैक्स हैं, उनमें ना एक सीमेंट पेस्ट और URP 300 की पेस्ट बनाओ, मिक्स करके बीच में फिल कर दो। फिल कर दी, उसके बाद इसकी दो कोटिंग मार दो। किसकी, फास्ट फ्लेक्स की दो कोटिंग अच्छे से मार दो, अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा, अच्छी waterproofing हो जाएगी, ना आपका टैंक लीक करेगा, ना आपका स्विमिंग पूल, ना आपकी स्लैब। फिर हम बात करते हैं हमारी जो दीवारों पे छोटे छोटे क्रैक्स होते हैं, या अंदर में जो दीवारों पे मोस्टली जो दीवार के अंदर क्रैक्स रहते हैं ना छोटे छोटे, उनमें क्या होता है, पानी घुस जाता है, भले वो कंक्रीट के हैं भले वो आपकी प्लास्टर के हैं, तो हमारा सरिया अंदर से सड़ जाता है, डिट्रॉइड हो जाता है। तो उसके लिए dr fixit की जो एक्स श्रिंकेज पेस्ट है, ये सामने जैसे आप देख रहे हो, ये पेस्ट क्या करनी है, इसको भी फिल आप कर सकते हो, इसको क्रैक के अंदर फिल कर देना है और ऊपर से कोई भी waterproofing का जैसे टू के है वो केमिकल मार दो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। कभी भी आपके घर की स्लैब में पानी घुस गया तो आपका सरिया खराब हो जाएगा और घर कमज़ोर हो जाता है। तो ये चीज़ है dr fixit की क्रैक क्रैक एक्स पेस्ट भी आती है, ये प्लास्टर में फिल करके इसके ऊपर पेंट कर दो तो ये अच्छा परफॉर्म करती है। आजकल प्लास्टर के लिए उन्होंने निकाला हुआ केमिकल कि प्लास्टर में आप dr fixit का waterproofing chemical मिक्स कर दो, ये ऐसे सामने आप देख रहे हो ये केमिकल, ये मिक्स कर दोगे तो प्लास्टर करोगे बाहर की दीवारों में, मतलब अंदर तो ज़रूरत नहीं है इस केमिकल को मिक्स करने, बाहर की दीवारों में इस केमिकल को डालो। इस पर रेशो लिखी हुई है कि कितने में कितना डालना है। हमेशा बोतल पे चलना है, कॉन्ट्रैक्टर और दुकानदार पे विश्वास नहीं करना है। तो बोतल पे जो लिखा होगा उस हिसाब से आपको प्लास्टर में डाल के अपने बाहर का प्लास्टर अगर आप करते हो तो आपको waterproofing अच्छे से हो जाती है। और कभी कभार मोस्टली मैंने देखा है कि लोगों की दीवार एक एक मीटर तक सीलन आ जाती है, तीन तीन फुट तक, तो उस केस में आपको dr fixit Pidifin 2 के मार लेना है प्लास्टर से पहले। जब भी आप देखो अंदर का प्लास्टर करने वाले हो तो ये केमिकल ले आओ, दीवार पे ब्रिक पे ही मार लो, एक एक डेढ़ डेढ़ फीट मार लो, उसके ऊपर प्लास्टर कर दो, तो आपके घर में वो जो एक फीट तक सीलन रहती है वो नहीं आती है। मोस्टली वो सीलन आती है नीचे डीपीसी, अगर जब हम करते हैं डैम प्रूफ कोर्स, उस टाइम भी dr fixit का एक डीपीसी के लिए केमिकल आता है, वो मार लो डीपीसी पे, तो आपके घर में सीलन नहीं आएगी। मतलब मोस्टली ऐसे जो इनके केमिकल हैं, अप्रॉक्स तीस से बत्तीस केमिकल है, तीस से बत्तीस केमिकल हैं dr fixit के जो इंडिया में मिलते हैं आप यूज़ करने के लिए। लेकिन जो टॉप ये थे सात आठ, वो मैंने आपको बता दिए, मोस्टली यही यूज़ होते हैं। बेसिक करना है dr fixit का 101 URP, ये दो बेसिक हो गए। अगर अच्छे से waterproofing करनी है वो है dr fixit का Pidifin 2K। अगर बहुत अच्छे से करनी है वो dr fixit का 113 फास्ट फ्लेक्स, ये जो केमिकल है। फिर रूप सील, बाहरों की दीवारों के लिए आते हैं पेंट, वो बहुत चीज़ें आती हैं, वो छोड़ो। ये अगर बेसिक करनी है तो ये कर सकते हो। अगर इन पे एडवांस वीडियो चाहते हो, बेसिक बता दिया मैंने कि क्या कहाँ कहाँ, अभी लगा लो आपको वीडियो चाहिए कि dr fixit का Pidifin 2K कैसे लगाना है, कहाँ लगाना है, या फास्ट फ्लेक्स कैसे लगाना है, कहाँ लगाना है, वो उसके लिए कमेंट करो, मैं वीडियो ले आऊँगा, कोई दिक्कत नहीं है। केमिकल भी बाजार से अपने पैसों से ले आऊँगा, उसको अप्लाई करके भी दिखा दूंगा। कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है dr fixit की। बाकी कंपनीज की अगर आप चाहते हो कि बाकी कंपनीज के भी केमिकल ले आओ, इंडिया में मिलते हैं वो ईजिली नहीं है, जैसे सिक्का के हो गए, और भी काफ़ी कंपनीज हैं उनके भी आते हैं, तो वो भी वीडियो ले आएंगे। बस आप कमेंट करो, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो।